घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो और चाहते हो कि पाँच लाख में घर आपका रेडी हो जाए तो रेडी हो जाता है। 2024 में भी पॉसिबल है कि आपका पाँच लाख में घर बन जाएगा। बस कुछ 10 से 15 चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेंगी तो रेडी हो जाएगा अच्छे से। सबसे पहली चीज़ आपको क्या करनी है, जब भी घर की कंस्ट्रक्शन करवानी है, जो आपको लेबर हायर करनी है वो लेबर contractor लेना है। फुल मटेरियल के साथ किसी को काम मत देना, लेबर contractor को देना। जो भी आपके एरिया में रेट चल रहा है 160 170, और उस रेट में वो क्या क्या करके देगा वो एक बार नोट कर लेना। प्लास्टर तक देना, मतलब टाइल का अलग से, प्लम्बिंग का अलग से, इलेक्ट्रिशियन का अलग से, वो अलग रखना है। हमारा आरसीसी का काम जो प्लास्टर तक काम रहता है, आपकी पिलर, बीम, स्लैब, वो वाला रेट कर लेना। फिर मटेरियल खुद से लाना है, और मटेरियल कैसा लाना है, कहाँ लाना है, क्या क्या चीज़ें ध्यान देनी है, वो आगे मैं बात करने वाला हूँ। दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है, जब भी घर की कंस्ट्रक्शन करवानी है, पाँच लाख के अंदर बजट रखना है, तो आपका जो एरिया होना चाहिए, जो स्लैब आपकी होनी चाहिए, साढ़े चार सौ से पाँच सौ स्क्वायर फीट की होनी चाहिए। कितनी? साढ़े चार सौ से पाँच सौ स्क्वायर फीट, मतलब पाँच सौ स्क्वायर फीट पकड़ के चलो, आपका इतना ही एरिया होना चाहिए। दूसरी चीज आपको क्या करना है, जो प्लॉट आपका हो स्क्वायर या रेक्टेंगुलर देखना, सीधा प्लॉट होगा तो आसानी से घर बन जाता है, ज्यादा खर्चा नहीं होता। ये दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। अगली चीज है, देखो 500 स्क्वायर फीट में आपका टू बी एच के बन जाता है, दो आपके कमरे बन जाएंगे, एक आपका ड्राइंग रूम बन जाएगा, एक किचन, बाथरूम, ये सब चीजें उसमें आ जाएंगी। मतलब एक अ-, दो फैमिली, दो भाई या एक फैमिली अच्छे से उस घर में रह सकती है। इसमें आपको प्लान बिल्कुल सिंपल रखना है। प्लान सिंपल रखने का मतलब यह है, ज्यादा गैलरी नहीं निकालनी है, ज्यादा बालकनी नहीं निकालनी है, क्योंकि उनका एक्स्ट्रा खर्चा होता है। तो आपको सिंपल 500 स्क्वायर फीट में आपका घर उठा देना है, और साथ ही साथ आपको करना है load bearing structure. Load bearing structure क्या हो गया, उसमें आप क्या करोगे, कॉलम और बीम नहीं दोगे। अब काफी लोगों का ये होगा कि सर कॉलम बीम नहीं दे रहे हैं तो अब वो रिस्की हो गया, फ्यूचर में कुछ ना कुछ रिस्क होगा। देखो छोटा, जितना छोटा घर होगा रिस्क उतना ज्यादा कम होता है। और पहले के स्ट्रक्चर आप देख लो, कोई भी पुराने महाराजा, अ, टाइम के स्ट्रक्चर देख लो, किसी में कॉलम बीम है, किसी में नहीं है। तो आपको बस ध्यान देना होता है जब लोड बेरिंग स्ट्रक्चर बनाना है, कुछ चीजों का ध्यान देना है। वो मैं बोलता हूं फ्रेम स्ट्रक्चर सिर्फ स्ट्रॉन्ग होता है, बस कुछ चीजों का ध्यान दोगे तो लोड बेरिंग स्ट्रक्चर जब हम बनाते हैं तो हमारा खर्चा बहुत ज्यादा कम हो जाता है। तो नो लोड बेरिंग स्ट्रक्चर बनाने में आपको 9 इंच की दीवार देनी है, बाहर की जो भी दीवारें रहेंगी वो 9 इंच की देना। कितनी? 9 इंच की दीवार देनी है। अंदर की जो भी दीवार रहेगी वो 4 इंच की देनी है। यहां तक क्लियर हो गया, इतना आपको कर देना है। अगली चीज क्या करनी है आपको, स्किल्ड मिस्त्री, मतलब आपका जो ठेकेदार रहेगा वो स्किल्ड होना चाहिए, क्योंकि अगर एरा गैरा उठा लोगे तो वो दिक्कत आएगी आएगी ना, फिनिशिंग निकालेगा, कुछ काम गलत हो रहा है तो उसमें पैसा बढ़ जाता है आपका। तो स्किल्ड मिस्त्री देखना, ठीक है, स्किल मिस्त्री उठा लिया और फिर आपको उसको बताना है कि मेरा 500 स्क्वायर फीट का घर बनने वाला है, ठीक है, 500 स्क्वायर फीट का घर है, तो फिर वो रेट डालेगा। तो इस समय अगर लोड बेरिंग स्ट्रक्चर बनाते हो तो आप एक हज़ार पचास रुपए देके अपना घर कंप्लीट कर सकते हो। अभी सब लोग बोलेंगे सर एक हज़ार पचास में कैसे घर कंप्लीट होगा, इस समय तेरह सौ चौदह सौ रेट चल रहा है, वो रेट चल रहा है, लेकिन एक हज़ार पचास में भी अच्छा घर रेडी हो जाता है। तो मतलब आपको क्या करना है, देखो पाँच सौ इंटू एक हज़ार पचास करते हैं, कुछ अप्रॉक्स पांच लाख रुपया हमारा खर्चा आता है, तो हमारा पांच सौ स्क्वायर फीट का घर पांच लाख में रेडी हो गया। ये रेडी हुआ बातों से नहीं होगा, आगे मैं बताता हूं और क्या चीजें करनी है। ये हो गया पांच लाख रुपए में हमारा घर रेडी। अभी अभी इसमें भी ध्यान रखना, जैसे शुरू में मैंने बोला आपको लेबर contractor करना है, मतलब लेबर जो वो लेके आएगा, मटेरियल आप खुद से दोगे, विद मटेरियल दोगे कोई नहीं करेगा आपका एक हज़ार पचास में या ग्यारह सौ में, वो तेरह सौ चौदह सौ मांगेगा ही मांगेगा। और अगर आपने सोचा कि मेरे को विद मटेरियल देना है क्योंकि मेरे को नॉलेज नहीं है और मेरे पास टाइम नहीं है, विद मटेरियल मैं दूंगा, लेकिन जब भी किसी को विद मटेरियल देना है काम, एग्रीमेंट कर लेना है, भले छोटा घर है भले बड़ा घर है। एग्रीमेंट क्या हो गया, ये ज़रूरी नहीं है कि आप अ, अ, किसी वकील लॉयर को हायर करो, सिंपल खुद से ही एक एग्रीमेंट बनाओ जहां दोनों के साइन आप रखो और लिखो कि इस रेट में टोटल कितना रेट कितना खर्चा आएगा पूरे घर बनाने में और इस रेट में हमें क्या क्या देगा। जैसे सामने एग्रीमेंट है, सिंपल सी चीज़ है, मटेरियल कौन सा लगेगा, कब पैसे देने हैं, ये सब चीज़ें लिखवा लेनी है। आपको क्या करना है, जब आपको कम खर्चे में घर बनाना हो, जो हमारा प्लिंथ रहता है वो दो फीट के अंदर देना है आपको, मतलब जो नॉर्मल जमीन होगी आपकी उधर की मिट्टी निकालो, दो फीट आपको जहां जहां आपका दीवारें आने वाली हैं वहां प्लिंथ देना है आपको, दो फीट नीचे जाना है, वो प्लिंथ दे देना है दो फीट का। दो फीट में आपको सरिया नहीं डालना है, आपको एक डेढ़ फीट में प्लम कंक्रीट डालना है, कंक्रीट और पत्थर मिक्स करके डाले, ऊपर आपको प्लिंथ दे देना है बारह इंच का, जिसमें आप सरिया डालोगे बारह एम एम का, बहुत इनफ है बारह एम एम का, तीन रॉड नीचे दो ऊपर, ये पूरे में प्लिंथ आपने दे दिया। प्लिंथ आपने जब दे दिया उसके बाद क्या करना है आपको, फ्लाई ऐश ब्रिक यूज करनी है। अच्छी क्वालिटी की fly ash fly ash brick ढूंढनी है, जो सीमेंट से ब्रिक बोला जाता है बनती है, वो सीमेंट से नहीं होता है, फ्लाई ऐश होता है, जो ऑटोमेटिक मशीन से बनती है वो ब्रिक उठाना छह सात रुपए की आपको वो ब्रिक मिल जाएगी, वो ब्रिक से आपको अपना घर बनाना है। जब वो फ्लाई ऐश ब्रिक से आप अपना स्टार्ट कर दोगे, ठीक है, घर बनना स्टार्ट हो गया। अगली चीज क्या करनी है, जो सीमेंट हमें यूज करना है वो सीमेंट पीपीसी सीमेंट यूज करना है पूरे घर में, कोई जरूरत नहीं है 43 ग्रेड की या 53 ग्रेड की, पीपीसी सीमेंट बेस्ट है मेरी नजर में, ना क्रैक आते हैं और ना कोई दिक्कत आती है। तो पीपीसी सीमेंट भले आप किसी भी कंपनी का ले लो, लोकल कंपनी का ले लो, अच्छी होगी, क्योंकि आईएस कोड से फॉलो किया है, ऐसे कोई भी कंपनी सीमेंट नहीं बना सकती जब तक गवर्नमेंट उसको अलाउ नहीं करती है। तो कुछ जो आप ब्रांडेड नाम देखते हो वो मार्केटिंग की वजह से आपकी नजर में लो, लोकल कंपनी है वो भी अच्छा सीमेंट बना रही है, उनका सीमेंट यूज कर सकते हो। स्टील आपको क्या करना है, सेकेंडरी स्टील यूज करना है। अब सेकेंडरी स्टील कौन सा हो गया, जो लोकल मार्केट में मिलता है। सेम चीज वही है, क्योंकि सरिया वही बना पाएगा जिसको गवर्नमेंट अलाउ करेगी, और गवर्नमेंट ऐसे अलाउ नहीं करती है, आपसे पूरी चीजें वो चेक करती है, कंपनी सही से बना रही है नहीं बना रही है, वो सब चीजें चेक होती हैं, तो आपके छोटे घर में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। सेकेंडरी स्टील यूज करोगे दस पंद्रह रुपए नॉर्मल स्टील से सस्ता होता है। सेकेंडरी स्टील कौन सा हो गया, जो लोकल मार्केट में आपको मिलेगा, जो टॉप टॉप नाम है उनको नहीं, जो ऐसे छोटे मोटे नाम है उनको ले लो आप, राकेश वाकेश जो भी होगा वो लगा लो।
अगली चीज, जैसे मैंने कहा गैलरी मत निकालना। जो गैलरी लोग निकालते हैं दो फीट या तीन फीट, छज्जा जिसे बोला जाता है, वो छज्जा क्या होता है, ठेकेदार पूरा छत नापता है आपका जब बिल बनाता है, तो छज्जे के नीचे कुछ नहीं होता है, लेकिन रेट आपको एक हजार पचास रुपए ही पड़ेगा, तो आपको महंगा पड़ रहा है ना, वो छज्जे नहीं निकालो, छज्जे का कोई काम नहीं है, ठीक है, ठीक है, ये कर लेना है। अगली चीज, सीढ़ी जो है वो अंदर से अवॉइड करो, क्योंकि सीढ़ी एक तो जगह काफी ज्यादा लेती है और खर्चा ज्यादा लेती है, तो सीढ़ी बाहर से रखो, सिंपल सी सीढ़ी रखो, कोई दिक्कत नहीं है, तो उसमें भी खर्चा बच जाएगा। जो सेप्टिक टैंक होता है आपका, सेप्टिक टैंक बना बनाया जो आता है आरसीसी का, वो बहुत आधे से आधे कॉस्ट में आपको मिल जाएगा, एक दिन में फिटिंग करके वो चला जाएगा। तो आरसीसी का सेप्टिक टैंक आपको लगाना है। जो मटेरियल आपको लेना है घर की कंस्ट्रक्शन में, वो लोकल वेंडर से लो। लोकल वेंडर से मतलब जो भी मटेरियल, जैसे छोटा मोटा लोकल लोग है, लोकल ब्रांड लोग है, आपके एरिया में फैक्ट्रीज होंगी, ठीक है, उन फैक्ट्रीज में पता करो वो मटेरियल मिलता है नहीं मिलता है। और जो जहां भी मटेरियल लेने जाओ उसको बोलो, एक उसने ब्रांड दिखा दिया, चलो किसी चीज का मैं ले लेता हूं, हैवल्स की अगर तार वो दिखाता है, उसको बोलो ये लोकल है, वो तार दिखाओ, उसकी वारंटी वारंटी ये सब चीजें देख लो, आधा रेट का फर्क मिल जाएगा, तो वहां आप पैसे बचा सकते हो। मतलब आपको करना क्या, अगर आपको सस्ते से सस्ता घर बनाना है, आपको रिसर्च करनी पड़ेगी। रिसर्च कैसे होगी, यूट्यूब उसमें हेल्प करेगा, गूगल उसमें हेल्प करेगा, मार्केट उसमें हेल्प करेगी। पता करो पहले, मतलब पंद्रह बीस दिन इसी में लगा लो, क्योंकि आपको पूरा प्रोसेस पता चल रहा है कि कंस्ट्रक्शन होती कैसे है, क्या क्या मटेरियल चाहिए, तो उसके बारे में पता कर लो यार। ऐसे बहुत पैसा बचता है, मतलब एक से दो लाख रुपए बच जाएगा अगर आप ऐसे पैसे कर, ऐसे मटेरियल उठाओगे। अगली चीज आपको क्या करनी है, जो भी विंडो और डोर के फ्रेम है, मैं कहूंगा यूपीवीसी का लगाओ और सीमेंट के भी आते हैं, वो बने बनाए लगा लो, वो बहुत सस्ते पड़ते हैं, ठीक है। जो भी यूपीवीसी सस्ता पड़ता है आपके एरिया में या एल्युमिनियम पड़ता है, उसके फ्रेम लगा लो। और जो डोर और विंडो रहेंगी वो आप क्या करना है, डोर फ्लश डोर ले आओ, चार हजार रुपए से स्टार्ट हो जाता है। कितना, चार हजार रुपए से फैक्ट्री में जो बने होते हैं, तो वो लगा लो यार, पूरे घर में दस हजार रुपये खर्चा नहीं आएगा। तीन चार डोर होंगे, जो बाथरूम और टॉयलेट का डोर होगा वो आपको पीवीसी का या एल्युमिनियम का लगाना है, वो सस्ता बन, बन जाएगा। फिर आपकी जो किचन बनेगी, किचन का जो काउंटर रहता है, हम ग्रेनाइट से बनाते हैं ना, उसको क्या करना है आपको पहले ही सीमेंट से बना लेना है। सीमेंट से बना लोगे, उसके ऊपर टाइल लगा लोगे तो वो सेम दिखेगा और अच्छा सुंदर दिखने वाला है सस्ते में। ये चीजें आपको करनी है। जो भी इलेक्ट्रिक के पॉइंट आपने अपने घर में देने हैं वो जितने रिक्वायर्ड है उतने दो, क्योंकि इलेक्ट्रिशियन पॉइंट एक्स्ट्रा दे देते हैं अपना बिल बनाने के लिए, तो जितने लिमिटेड चाहिए उतने दो। जो पेंट आपको करवाना है, पेंट में बोलूंगा डायरेक्ट एक कोट पुट्टी करवाओ, उसके ऊपर प्राइमर करवा लो, प्राइमर में मिक्स कलर करवा लो, तो एक कोट पुट्टी और प्राइमर में कलर मिक्स जो भी आपको करवाना है तो वो आधे से आधे रेट में आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से क्या करना है, आपको घर की कंस्ट्रक्शन करनी है। और मैंने कहा था जैसे हम लोड बेरिंग स्ट्रक्चर दे रहे हैं तो लोड बेरिंग स्ट्रक्चर में एक चीज ध्यान देना, जैसे नीचे प्लिंथ दिया, जो लिंटल होंगे आपके वो आपको देना है। लिंटल कहां देना है, जहां जहां आपके डोर और विंडो का टॉप सात फुट आता है वहां पे लिंटल दे दो। लिंटल आप कंक्रीट का बैंड दो, छह इंच का बैंड बैंड दो, बीच में बारह एम एम का सरिया डाल दो, और तीन फीट पे आप दो, तो उसमें खर्चा भी बचता है और घर स्ट्रॉन्ग भी बन जाता है। तो इसमें हमने ना क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज किया और पांच लाख रुपए में आपका घर रेडी हो जाएगा। बस आपको ध्यान क्या रखना, आपका एरिया क्या होना चाहिए, साढ़े चार सौ से पांच सौ स्क्वायर फीट का, और जितना सिंपल प्लान होगा, जितनी ज्यादा एलिवेशन दोगे, बाहर से छज्जे निकालोगे, उतना ज्यादा महंगा वो होने वाला है। तो इस तरीके से अगर घर बनाते हो तो आपका पैसा भी बचेगा, क्वालिटी भी सेम रहेगी और सुरक्षित घर बन जाएगा। तो मेरे ख्याल में आइडिया आपको लग गया होगा, अगर नहीं लगा है तो कमेंट करो और वीडियो ले आएंगे। और कोई दिक्कत है, कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, व्हाट्सएप पे जुड़ो, टेलीग्राम पे जुड़ो, डिस्क्रिप्शन में पूरी डिटेल है, वो देख लो। अभी मैं लेता हूँ अलविदा, लेकिन ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूंगा। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबा लो।